नमस्कार भाई और बहनों, राष्ट्रीय विधायक सम्मेलन में आप जो सब लोग मुंबई में इकट्ठे हुए हो, आपको मेरी हार्दिक शुभकामनाएँ हैं। मैं स्वयं संसद रहा हूँ चालीस वर्ष के लिए और मैं जानता हूँ कि आप लोगों ने ही नए भारत का निर्माण करना है। ये बड़ी प्रसन्नता की बात है कि एक private organisation MIT school of government और राहुल कराड़ जिसके इस समय अध्यक्ष हैं, उन्होंने ये कार्य किया है और पहली बार आप सबको इकट्ठा बुलाया है। ये तो बहुत अच्छा अवसर है कि आपका परस्पर विचार विमर्श हो, क्या क्या कठिनाइयाँ आती हैं, क्या आवश्यकताएँ हैं और क्या कार्यक्रम करने चाहिए, वो आपस में आप मिल के बातचीत करें। मुझे बड़ी इच्छा थी आने की, लेकिन मैं कश्मीर में हूँ एक महीने के लिए। मुझे डॉक्टर ने कहा है कि मैं यहाँ रेस्ट करूँ और भाग दौड़ न करूँ, इसलिए मैं आ नहीं सकता हूँ, लेकिन कुछ बातें कहना चाहता हूँ मैं आपसे। पहला तो ये कि आपके ऊपर बड़ी भारी ज़िम्मेदारी है। जो आप जो विधायक हैं, आपके ऊपर करोड़ों लोगों की आशाएँ बंधी हुई हैं, उन आशाओं को आपने पूरा करना है। इसलिए कहीं भी यदि लोकसभा, राज्यसभा में अथवा राज्य सरकारों में कहीं भी अगर कार्यक्रम का डिसरप्शन होता है, वो अच्छा नहीं है। उससे हम लोगों ने जो हमारे पर आशाएँ रखी हैं, उनके ऊपर पानी फिर जाता है। वो कहते हैं ये क्या तो आपस में लड़ रहे हैं, हमारा क्या काम करेंगे। इसलिए मेरी विनम्र प्रार्थना है कि आप इस बात को देखिए कि हमारे जितने कार्यक्रम हैं संसद में भी और राज्यसभाओं में भी, सब कार्य अच्छी तरह से चलें, नए नए विचार आएँ, एक नए Bharat बनाना है अपने भाई और बहनों। इस समय बहुत महत्वपूर्ण स्थिति में हम हैं। एक नया नया Bharat बनेगा, एक एक नई विचारधारा आ रही है और हम चाहते हैं कि एक एक मजबूत सरकार और मजबूत ऑपोजिशन दोनों हों, तभी जाके प्रजातंत्र चलता है। उसी की ओर ध्यान देना चाहिए। आप मुंबई जैसे शहर, ऐतिहासिक शहर में हैं, मैं आप सबको बड़ी बड़ी हार्दिक बधाई देता हूँ। और हमने रात याद रखिए, हमारा रास्ता कठिन है, सरल रास्ते नहीं है कोई। उसी कठिन रास्ते पे चल के हमने नया समाज बनाना है, जिसमें ऊंच नीच, छुआछूत, इस प्रकार की जो दुष्ट परंपराएँ हैं वो हमारे देश के लिए हमेशा के लिए समाप्त हो जाए। उसका एक कठोपनिषद का श्लोक है जो मैं, जिससे मैं अपना भाषण समाप्त करूंगा अपनी शुभकामनाओं के साथ, जो हमें बताता है कि हमें चलना है और कठिन मार्ग के ऊपर चल के अपने लक्ष्य की ओर पहुंचना है। उत्तिष्ठत जागृत प्राप्य वरान निबोधत क्षुरस्य धारा निशिता दुरत्तया दुर्गम पथसत कवयो वदन्ति। धन्यवाद।